और हमने तै किया है कि हम विदेशी कंपनियों के इस एका धिकार को प्रमानिक्ता के साथ तोड़ेंगे। लेकिन 10,000 करोड से ज्यादा टॉर्न ओवर वाली FMCG कंपनी बन चुकी पतंजली की काम्याभी कारोबार जगत के लिए एक मिसाल है। देखे सबसे खास सीज जो पतंजली ने की एक फेवरेबल इनवारेंटमेंट इनको मिला था सोदेशी का। सोदेशी जागरण के तहट इन्होंने अभियान चलाया और उस अभियान में इन्होंने सबसे खास बात क्या किया जो मुझे फर्क नजराता है वो ये आता है कोई भी प्रोड़क्ट या कमपनी सबसे ज़्यादा सक्सेस तब होती है जब इमोशनली आप अपने कंजीउमर के साथ उसको टच करते हो यानि भावनात्मक तरीके से आप अपने प्रचार आप अपने कॉम्निकेशन के माध्यम से आप अपने प्रोड़क्ट को अपने भोगताओं तक पहुचाते हो और बैंडिंग फोर्सेज जो होती है यानि एक तरीके से कस्टिमर की साइकॉलजी क को बाद लिया जाता है भावनात्मक तरीके से यह मतलब सफलता का चरम होता है रूची सोया का पतंजली ग्रूप ने दिसंबर 2019 में अधिगरहन किया था एफमसीजी मार्केट के लिहाज से यह एक बहुत बड़ा कदम था मतलब एक ब्रैंड को स्टेबलिस करने में आप द पूरा सबसे जादा टाइम जो है किसी भी प्रोड़क को इस्टेबलिस में लगता है कि मार्केटिंग का जो इस्टेबिशन का इस्टेबिशन होता है चैनल होता है उसको डेवलप करने में और इस्टेबलिस करने में तो पूरे के पूरे मार्केट का जो चैनल है वो भी आ जो स्पीड होती है वो बहुत तेजी से आगे बरना शुरू कर देती है